नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel army and Sarkari Tayari में। जो बोला था वही हुआ। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है। SSC GD के बारे में हम बहुत सारे वीडियोस बना रहे थे जिसमें हम बता रहे थे कि 20 नंबर, 25 नंबर, 30 नंबर वाले भी पास होंगे, लेकिन उसमें बहुत सारे बच्चे जो है आके कमेंट करते थे कि एसएससी खुद आप चलाते हो या फिर बहुत सारे जो है अलग-अलग कमेंट करते थे। लेकिन यहाँ पर ऑफिशियली प्रूफ मैं इस बार लेकर के आ चुका हूँ, क्योंकि 24 मार्च को यहाँ पर एसएससी ने एक बहुत बड़ा नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें उन्होंने साफ-साफ पूरा इन्फॉर्मेशन दिया है। कुछ लोग इसके एनसीसी समझ रहे हैं, कुछ लोग इसको और भी कुछ समझ रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब पे जो वीडियोस है वो गलत गलत बताया जा रहा है। मैं आपको यहाँ पर पूरा फैक्ट बताऊंगा, पूरा ट्रूथ बताऊंगा, उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या क्या चीज़ें हैं। उससे पहले आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा लें। और अगर आप BSF TRADESMAN की तैयारी करें तो आप अपनी तैयारी चक्षु पब्लिकेशन की बुक से कर सकते हैं, जिसमें आपको नवीनतम पाठ्यक्रम के ऊपर सारा कुछ मिल जाता है, जिसमें आपको current affair, Hindi, English, maths, science, जितने भी जो रीजनिंग वगैरह क्वेश्चन है सारा कुछ एक ही बुक के अंदर मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर इनकी प्रैक्टिस सेट भी आती है, आप इससे भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। दोनों का लिंक मैंने DESCRIPTION में दिया है, वहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एसएससी की जो Official वेबसाइट है 24 मार्च को कल यहाँ पर कह सकते हैं जारी किया गया था एक नोटिफिकेशन। इसके ऊपर बहुत सारे लोग आपको भ्रमित भी करेंगे, क्योंकि यहाँ पर, अ, या तो उनको समझने में दिक्कत आ रही है या फिर वो समझ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि मैं इसका पूरा प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ, साइड बाई साइड दिखाऊंगा। पहले आप समझो कि यहाँ पर हुआ क्या है। जैसा कि हम आपको शुरू से बताते आ रहे थे कि एसएससी का जो यहाँ पर 13.2, अगर आप ऑफिशियल जो यहाँ पर, अ, कह सकते हैं नोटिफिकेशन आया था जब 2021 के अंदर, उसमें अगर आप जाएंगे 13.2 नंबर पर तो वहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ आपको मिलेगा कि जो भी कह सकते हैं यहाँ पर जनरल या फिर, अ, यहाँ पर ओबीसी या फिर जो एक्स सर्विसमैन है, अगर वो 35% नंबर लेकर के आते हैं तभी वो पास होंगे। और जो एससी एसटी कैंडिडेट है कम से कम 33% नंबर लाएंगे तभी वो पास होंगे। यानी कि 100 में से 33 और 100 में से 35 लाओगे तभी आप पास करोगे। ये पहले का नियम था, लेकिन इस बार इसको जो है यहाँ पर चेंज किया गया है, बदला गया है। साफ-साफ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कट ऑफ मार्क्स यहाँ पर जो है चेंज किया गया है, जिसमें बोला गया है कि अब जो है यहाँ पर 20, 25 और 30 नंबर वाले भी पास होंगे। अगर मैं आपको लैंग्वेज समझने में दिक्कत हो रही है यहाँ पर तो मैं इसे एक बार पढ़ के आपको समझाता हूँ क्या लिखा हुआ है। कैंडिडेट स्कोरिंग बिलो मेंशन, यानी जो नीचे दिया हुआ है cut off marks will be considered eligible for short listing for next state PT और पीएसटी के लिए उन्हें बुलाया जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है without adding bonus marks to NCC certificate holder. इसका मतलब आप कंफ्यूज ना हो, यहाँ पर जो विदाउट लिखा हुआ है एनसीसी होल्डर के लिए, इसका मतलब ये है कि जो एनसीसी वाले हैं उनको यहाँ पर, अ, कह सकते हैं उनका जो बोनस नंबर है उनको अगर ऐड करेंगे तो अगर आपका 30 नंबर या फिर 25 नंबर पहुंच रहा है तब आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आपको भी जो एनसीसी वाले हैं या फिर जो नॉर्मल लोग हैं उनको भी कम से कम एग्जाम में इतना नंबर लाना ही होगा तभी वो पास होंगे। अलग से जो एनसीसी का बोनस मिलेगा वो इस नंबर के ऊपर मिलेगा, ना कि इससे कम। यानी कि अगर मान लीजिए आप एनसीसी कैंडिडेट हैं, अगर आप, अ, अ, मान लीजिए 18 नंबर लेके आए तो आप फेल हैं, आपका बोनस नंबर कोई भी काम नहीं आने वाला, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो, अ, लिखा हुआ है कट ऑफ मार्क्स है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इसमें ही सिलेक्शन ले लोगे। इसका मतलब यहाँ पर ये होता है कि कम से कम इतना लाएंगे तो आप पास होंगे, लेकिन आपका सिलेक्शन आपके जो राज्य का कट ऑफ है उसके आधार पर ही किया जाएगा। अगर आप मान लीजिए असम या फिर जो नॉर्थ इंडिया में जैसे नागालैंड वगैरह में आते हैं, तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि जो कट ऑफ है वहाँ का वो पैंतीस नंबर, छत्तीस नंबर, अड़तीस नंबर और चालीस नंबर भी जाता है। लेकिन वहीं मैं बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा की बात करूँ तो वहाँ पर जो कट ऑफ है साठ, सत्तर, अस्सी नंबर तक चला जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस राज्य में, मान लीजिए अगर आप नागालैंड में रहते हैं या फिर अगर आप असम में रहते हैं और वहाँ पर आपने जो है मान लीजिए कि आप जो है तीस नंबर लेकर के आए तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि अगर वहाँ का कट ऑफ तीस नंबर गया तो। लेकिन अगर वहाँ का कट ऑफ असम का मान एग्जांपल ले रहे हैं, अगर वहाँ का कट ऑफ थर्टी फाइव चला गया तो उस केस में आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको समझना होगा। ये जो है मिनिमम क्वालिफाइंग है, यानी कि अगर आपके राज्य का इतना कट ऑफ जाता है तो भी आपको सेलेक्ट किया जाएगा, लेकिन अगर इससे ऊपर कट ऑफ गया तो अगर आपका नंबर कम है तो आप फिर आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अब इसके लिए एक और मैं प्रूफ आपको दिखा देता हूँ। ये आप जो नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये देख सकते हैं एमटीएस यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है। एमटीएस 2022 का जो अभी नोटिफिकेशन आया है उसमें भी यही चीज़ लिखा हुआ है। 18.1 में अगर जाएंगे तो मिनिमम क्वालिफाइंग पेपर वन के लिए जो है, चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो या फिर जो जितने भी एससी एसटी हैं उनके लिए भी यही नियम यहाँ पर लागू है। तीस नंबर, पच्चीस नंबर, बीस नंबर, यानी कि परसेंटेज में, लेकिन सौ नंबर का पेपर है तो आप उसको कैलकुलेट उसी हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी यही नियम लागू हो रहा है। तो S, S S C G D में भी इसलिए इस बार चेंज कर दिया गया है और ये नया वाला नियम जो है लागू यहाँ पर हो जाएगा। तो आपको सारा कुछ समझ में आ चुका होगा। ये मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर है, अगर आप इतना नंबर लाएंगे तो आप पास है, लेकिन आपको सिलेक्शन लेने के लिए आपके राज्य का जो कट ऑफ है उसको पार करना होगा और कट ऑफ जो है वो रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा। इसके लिए आपको रिजल्ट का वेट करना होगा। पंद्रह अप्रैल तक वेट करिए। जो भी इन्फॉर्मेशन होगी इससे रिगार्डिंग मैं आपको देता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।